Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, जो उत्तर प्रदेश के राजकीय Polytechnic हैं, उनकी स्थिति जो है वो Lab के मामले में या प्रैक्टिकल कार्य के मामले में या प्रैक्टिकल नॉलेज के मामले में जो है वो सुधरने जा रही है। और यहाँ पर देखिए, एक न्यूज़ निकली है आज के ही अखबारों में कि 140 राजकीय Polytechnic में बनेगी Hi tech Lab, संस्थाओं की होगी भूमि, Lab में मशीनें लगाने और लेक्चर उपलब्ध करने का जिम्मा, कराने का जिम्मा TATA को। तो ये वो इन्फॉर्मेशन है जिस जो कि इसको इम्प्लीमेंट होते हुए देखा भी जा रहा है कि आईटीआई में ये चीज़ योजना चल भी रही है और वहाँ पर कॉलेजों ने भूमि को दिया भी है और वहाँ पे बिल्डिंग वगैरह बन रही है। तो ये योजना ऐसा नहीं है कि मतलब इसको आप थोड़ा सा एडवांस लेवल में, थोड़ा सा आगे के लेवल में दो तीन महीने बाद क्या स्थिति होगी, तो ये आप आईटीआई में से पता कर सकते हैं किसी भी। तो यहाँ पर देखिए, Polytechnic करने के इच्छुक युवाओं के लिए अच्छी खबर है। TATA Technology Limited TTL Assam के बाद अब उत्तर प्रदेश में प्राविधिक शिक्षा का विकास करेगा। इसके लिए प्रदेश सरकार उसके साथ एक करार करने जा रही है। लोकसभा चुनाव के बाद टीटीएल राजकीय Polytechnic संस्थाओं में Hi tech Lab का निर्माण कराएगा। तो ये वो यही वो इन्फॉर्मेशन है। और ये Lab युवाओं को तकनीकी प्रशिक्षण देने में कारगर साबित होगी। इससे पहले TATA प्रदेश के सभी जिलों की 150 आईटीआई में Hi tech Lab बनाने के लिए UP सरकार से करार कर चुका है, तो वो चीज़ चल भी रही है। इसमें देखिए, संयुक्त निदेशक हैं, उन्होंने कहा है कि TATA समूह प्रदेश की पॉलिटेक्निकों में Hi tech Lab बनाएगा, इसके लिए ज़मीन हमारी होगी, संसाधन और मशीनें TATA उपलब्ध कराएगा। चुनाव के बाद जो है वो इसका टाई अप किया जाएगा। प्रदेश में एक सौ सैंतालीस राजकीय Polytechnic संस्थाएं हैं। इन संस्थाओं में ये कानपुर, लखनऊ, आगरा, वाराणसी, गोरखपुर समेत प्रदेश की 140 राजकीय Polytechnic में TATA Technology Limited Lab का निर्माण कराएगा। Lab की लिए भूमि संस्थान उपलब्ध कराएगा, जबकि निर्माण का खर्च टीटीएल उठाएगा। इन सभी Lab में लगने वाली अत्याधुनिक मशीनों के साथ छात्रों को प्रशिक्षण के लिए लेक्चरर भी TATA समूह ही उपलब्ध कराएगा। तो जो टीचर पहले से हैं वो तो रहेंगे ही, और नई जो चीज़ें चीज़ें होंगी उसमें जो सीखेंगे आप लोग, उसके लिए टीचर्स भी जो हैं, एक्सपर्ट्स भी जो है वो TATA अवेलेबल कराएगा। शुरू होंगे नए पाठ्यक्रम। Polytechnic diploma को लेकर युवाओं का रुझान लगातार घटता जा रहा है। ऐसे में युवाओं को रोजगार के ज़्यादा से ज़्यादा अवसर उपलब्ध कराने के लिए TATA नए पाठ्यक्रम शुरू कराएगा। ये पाठ्यक्रम तीन माह से लेकर तीन साल तक के होंगे। इसके अलावा संस्थानों में अल्पकालिक पाठ्यक्रम भी चलाने की तैयारी है। वहीं जिले में ही युवाओं को आसानी से रोजगार मिले, इसके लिए भी प्रयास होंगे। ऐसे में सबसे ज़्यादा फोकस संबंधित जिले के उद्योगों पर रहेगा, जिनकी ज़रूरत के लिहाज से युवाओं को प्रशिक्षण दिया जाएगा।
तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ होगी कि अभी जो है वो मान लिया सपोज़ किसी ब्रांच की पढ़ाई कहीं होती है और उससे रिलेटेड उसकी कंपनी जो है वो पता लगा 300 किलोमीटर दूर है 500 किलोमीटर दूर है, कैंपस वैम्पस कराने में भी दिक्कत होती है, बच्चों को भी नहीं पता रहता है कि हम कहाँ पर एडजस्ट होंगे जाकर, कहाँ हमें जॉब मिलेगा। लेकिन जब ज़िले में ही कोई उद्योग है और उसी के हिसाब से कोर्स चलेगा उस Polytechnic में तो ज़ाहिर सी बात है कि जो है बच्चा जानता रहेगा, उसको वहाँ पे इंडस्ट्रियल विज़िट भी कराई जा सकती हैं कि हाँ भाई आप पहले से ही इसके बारे में अवेयर रहें, वहीं पे वो अप्रेंटिसशिप भी कर पाएगा, फिर वहीं पे जॉब भी कर पाएगा। तो इस तरह से जो है वो ज़्यादा अच्छा एक मतलब विकास हो पाएगा पूरे देश का, पूरे प्रदेश का। तो काफ़ी अच्छी योजना है। आपके इस बारे में क्या विचार हैं, अपने विचार हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। और वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। चैनल में पहली बार है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।